इधर अमेरिकी बिलियनर जॉर्ज सोरोस से फंडेड दुनिया भर के खोजी पत्रकारों की संस्था ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट यानी कि OCCRP ने आरोप लगाया है कि अदानी समूह के चेयरमैन गौतम अदानी के भाई विनोद अदानी से जुड़े हुए मामले को लेकर लगाया कि दो लोगों ने Adani Group की कंपनियों में मोटा निवेश किया है और इस निवेश की वजह से Adani Group की कंपनियों के शेयरों में उछाल दर्ज किया गया। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि विनोद अदानी से जुड़े दोनों लोगों में एक व्यक्ति ताइवान का रहने वाला है जबकि दूसरा व्यक्ति UAE का निवासी है। आ, सर, ये जो विदेशों के नाम सामने आ रहे हैं, कौन-कौन से लोग हो सकते हैं और ये हर रोज अदानी समूह पे जो संकट के बादल हैं वो थमते नहीं दिखाई दे रहे फिलहाल।
हाँ, और ये बात कल हमने अपनी चर्चा में, आ, में money central ने बताई थी कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट ने जिन चीज़ों को, आ, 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 जहाँ छोड़ दिया था, यानी वो जो नाम, वो चेहरे, वो कंपनियां जिनके नाम नहीं आए थे हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में, OCCRP की रिपोर्ट ने उस हिस्से को जोड़कर पूरा कर दिया है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने कहा था कि अडानी समूह ने कुछ, कुछ विदेशी निवेश कंपनियां जो कि परोक्ष रूप से अडानी समूह की तरफ से ही, आ, बनाई गई है, चलाई जा सकती हैं, जिसको अडानी समूह के, के लोग ही चला रहे होते हैं, उन, उनके जरिए भारतीय पैसे को विदेश से ले जाकर और वहां से उसे विदेशी निवेश के तौर पर भारत में लाया गया, गया है। ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट थी जिसकी सेबी जांच करके अपनी रिपोर्ट सौंप चुकी है। OCCRP की रिपोर्ट ने अब इसमें चेहरे ढूंढ लिए हैं, तो दो चेहरे निकल कर आए हैं जो खास, खासा महत्वपूर्ण है, जानकारी जो सामने निकल कर आई है। इसमें एक नाम नासिर अली साबान अली का है, ये यूनाइटेड अरब अमीरात का, आ, का लिंक है और ये माना जा रहा है कि ये अडानी समूह के साथ करीब से काम करते रहे हैं, पहले डायमंड ट्रेडर भी थे। कुछ अखबारों में इस तरह की भी खबरें हैं कि कि डायरेक्टर ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने शुरुआत में कभी आ, आ, इनकी आ, आ, मिस्टर अली की कंपनी और इनके खिलाफ जांच भी की थी। इन्हें, इनको ये माना जा रहा है कि इनकी कंपनी ने विनोद अडानी और गौतम अडानी के लिए विदेशी निवेशक के तौर पर यूआई, UAE के इलाकों में काम किया और ब-, और कंपनियों में और वहाँ से भारतीय पैसे को या निवेश को, को, आ, को भारत में रूट किया, ये माना जा रहा है। आ, Mid East Ocean Trade Investment Company Mauritius जिसका नाम है, जिसका नाम पहले भी आ चुका है, है मॉरिशस की इस कंपनी का, उसका रिश्ता, आ, इनसे बत-, से बताया जा रहा है। दूसरा नाम, आ, एक ताइवानी नागरिक का है जिनका नाम चांग चुंगलिंग है। आ, ये चीनी ताइवानी नागरिक, नागरिक है। OCCRP की रिपोर्ट में इनका भी, आ, भी, आ, संपर्क अडानी समूह के खिलाफ जो जांच अब चल रही है उससे पाया गया है। ये भी शायद उस कंपनी में, ऐसा दावा किया गया OCCRP की रिपोर्ट में कि ये उस कंपनी में डायरेक्टर हो सकते हैं जिसका नाम अगर आप अडानी समूह के, के पूरे मामले को फॉलो कर रहे हैं तो सुना होगा, उस कंपनी का नाम है ग्रो, ग्रोमोर। जिस ग्रोमोर कंपनी, जिस शेल कंपनी के खिलाफ जांच चल रही है, उससे इनका, इनका संबंध, इनका रिश्ता बताया गया है। तो अब, इधर सेबी की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के सामने है, पहुंच चुकी है। सेबी को जो भी निष्कर्ष निकालना है उस रिपोर्ट में दे चुका है कि क्या हुआ है, और इधर बहुत सारी नई जानकारियां निकलकर अडानी समूह के विदेश के कारोबारों के तौर पर सामने आ रही हैं।
तो अभी क्या मुश्किलें और बढ़ सकती हैं, क्या और कोई नई जांच होगी? और अगर सेबी की रिपोर्ट में कुछ बातें पाई जाती हैं तो ये तो फिर बड़ी मुश्किल हो जाएगी अदानी समूह के लिए, क्योंकि वैसे ही पैसे की दिक्कतें हैं।
अब देखिए, कुछ चीज़ें तो स्थापित हैं, स्पष्ट हैं। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में जो चीज़ें आई थी उनमें अडानी समूह ने अपनी अपना क्लैरिफिकेशन भी दिया था। सेबी पर सुप्रीम कोर्ट ने उस क्लैरिफिकेशन के बाद भी सेबी को जांच करने के लिए कहा था। सेबी जांच भी कर रही। सेबी की तरफ से आधिकारिक रूप से सरकार को और सरकार की तरफ से आधिकारिक रूप से संसद को ये बताया गया कि सेबी इस पूरे मामले की जाँच कर रही है और विदेशी निवेशकों से जानकारी मांगी जा रही। तो कहीं ना कहीं कुछ कुछ तो है ऐसा जिसकी जाँच चल रही है। अब ये जो नई जानकारी निकल रही, इनका जिक्र सेबी की रिपोर्ट में होगा कि नहीं होगा, ये ज़्यादा उत्सुकता बढ़ाने वाली बात है कि क्या सेबी को ये सब पता था UAE की इस फर्म के बारे में, ग्रोमोर के बारे में, ताइवान के संबंधों के बारे में? सेबी ने इनकी जांच की कि नहीं की, या अडानी समूह ने सेबी को अपने डिस्क्लोजर्स में इनकी जानकारी दी थी कि नहीं दी थी इन निवेश निवेशकों की। तो अब ये जो नए खुलासे हो रहे हैं, ये नए खुलासे अडानी समूह के कामकाज को लेकर तो सवाल हैं, लेकिन इससे ज़्यादा सेबी की जाँच पड़ताल को लेकर भी हैं। और इसलिए उत्सुकता इस बात की है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट इस मामले की रिपोर्ट सार्वजनिक करेगा जो सेबी ने रखी, तो हमें पता चलेगा कि सेबी की तरफ से क्या निष्कर्ष दिया गया जांच पड़ताल में, और क्या अगर ऐसा कुछ है तो क्या सेबी अडानी समूह के खिलाफ कोई कार्रवाई करेगी।
करेगी। और इधर अदानी समूह के बाद अब वेदांता समूह पर भी संकट के बादल छाने लगे हैं। दरअसल खोजी पत्रकारों के वैश्विक नेटवर्क ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट यानी OCCRP की नई रिपोर्ट में ये भी आरोप लगाया गया है कि खनन और तेल के कारोबार से जुड़ी कंपनी वेदांता ने वैश्विक महामारी के दौरान अहम पर्यावरण नियमों को कमजोर करने के लिए गलत तरीके से लॉबिंग की। OCCRP ने यह भी कहा कि भारत सरकार ने, ने परामर्श के बिना कुछ परिवर्तनों को मंजूरी दी और उन्हें अवैध तरीके से लागू किया गया। अब Adani Group और वेदांता, इन दोनों पे जो संकट के बादल छाए हुए हैं, उसका असर निवेशकों पर क्या होगा, शेयरधारकों को क्या करना चाहिए, इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप दोपहर एक से दो बजे के बीच में हमारे खास कार्यक्रम हेलो Money9 में जुड़ सकते हैं। और तमाम एक्सपर्ट्स जो है वो इस समय क्या स्ट्रेटजी बना बता रहे हैं अदानी समूह को लेकर के और कितनी गिरावट है, इसके बारे में आप जो है जुड़ सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं।